तो साड़े पांच बज़े की गाड़ी ती जो कि अभी तक छी तरड़े से बेज तक भी नहीं आई बगर हम अभी बैटें इस्टेशन पर ही हमारा सबसे नायाद जानवार जो कि कोटा में होने वाला है अंडुल को आने वाला है और वो लेगा हमारे फांपर डारेक्ट जिस इसका नसीब अच्छा कर रहा है अलहम्दुलिल्ला बहुत लंबे सफर के बाद हमारा वकरा हमारे फांपर आचुका है और सात बजे पर हम अमारे फांपर उसको लेकर आ गए लागा ऐसान है में मेरा मोबाइल कर ठीक नहीं करा पाया था और यह हमारे फांपर कर रहे हैं कि इतने ज़्यादा स्थंड नहीं है फिलाल जो रात की सर्दीती वह हमदुलिल्ला खतम हो चुकी और ओस इस हिसाब से गिर रहे है कि जैसे रात को बारिश हुई है तो उस पढ़ने सुरू हो चुकी है तो अपने बकरों को थोड़ा थोप टाइम पर ही बाहर निकाले एक डूंद को माशा अलला हुए तो ओत आए और हमस्को अभिसी छिखी दलाना सुरू करто emerged को खाल्की सर्दी हे घली क्या अच्छी ऐखा सी लेवल कीसर दीए इंशालला है उसका होण है सिस्टं से इख और फिर इंशालला इसको खिलाटा fire अच्चे अभीश को पत्ति रखें पत्ति खिलाते हैं इसको बस एक बक्रा और रहता है हमारा जो कि मेवाती में है बड़ा अंडू ले वह भी खसी होगा हो सकता है आज शाम तक वह भी आजाए या कल आए जैसा भी होगा इंशाला वह आपको ब्लोग के तो मालूम पड़ी जाएगा उसके बाद कोई बक्रा न चालू हो जाएगी और एक बड़ी अपडेट कि हमने कल हमारा वह जो बक्रा आया था जो कि बहुत नायाग चीज थी अलहम्दोलिल्ला वह पंच हो गया है बक्रा और अभी वह मैंने दोप में बाहर चोड़ा है और अलहम्दोलिल्ला फिट है बिल्कुल सही है उसको अभी इसको बेटावेट का इंजेक्शन दुगा में पेटरिव लोन इस पर यूजनी करूंगा इसको इंशालला दो तीन दिन में कवर हो जाएगा फिर इसको वाले कर चलेंगे वह जादा है और ठंड के साथ साथ काम भी बहुत जादा है कि हमारा जो फार्म पेर बच्चा रहत तो उसको भी इंशालला सारे को हमें कवर करना पड़ेगा लाइफ का पहला कोटा भी फार्म पर आगया है माशालला अल्ला कुबूल करे महनत हमारी और केज का जो सिस्टम हमने बनाया था तो अभी तक तो अल्हम्दुलिल्ला काफी बहतर दिख रही है चीजे एक बड़ा फिडर उसको दिया है अराम से खाएगा पानी वानी पिला दिया माशालला और थकान वकान भी इतनी नहीं है बकरे को अल्ला के करोड़ो ऐसान नर बकरा है जवान बकरा है माशालला बहुत नायब चीजे और इंशालला अल्ला ने चाह तो बहुत जल्दा आप लोगों से दिखाऊंगा भी वो अल्ला ताला उसको वापस ट्रैक पर ले आए कोई प्रेशानी में है इंशालला वो प्रेशानी दूर हो जाए उसकी और फिर इंशालला आप लोगो दिखाएंगे कि ट्रास्फोर्मेशन इंशालला में दुआ करना हमारे लिए कि हम इंशालला जिस के लिए काम कर रहे हैं वह चीज अल्ला कुबूल फर्माएं एंड यह हमारे छोटे बक्रे हैं कुछ बक्रे हमारे जो बड़े बक्रों में छोटे बक्रों में खाते हैं जैसे गुम रहे हैं तो इनको बाहर फिडर दिये हुए है साकीब आज नहीं है तो साकीब का डिपार प्रशान हो गया हूँ, लेकिन मैं फिर भी कोहईशत कर रहा हूँ, कि ओर लोगों को बता सकूँ, कि हमारे फार्म पे जो हम लोग मसाला सेल करते हैं, उस्रिफ मेरे ही नंबर से लहाँ होता है इसके अलावब को कोई भी बंदा ये बोलने लगे कि मैं होल सेल में लेकर बेच इस नंबर के अलावा आप साब रिकोर्ट फार्म की किसी भी चीज की डिल करते हो तो उसके आप खुच जिम्मेदार हो उसमें मेरा कोई रोल नहीं रहेगा भाई प्लीज इस चीज को समझो क्योंकि हर जंगा से मेरे पास एक कोल्स वगएर आती है कि भाई वहां से लिया था वहां से लिया था अलहम्दुलिल्ला जितने भी हम पारसल निकालते हैं सब के पॉजर्टिव रिस्पॉंस है अलहम्दुलिल्ला लेकिन वहीं एक दो जंगा से फोन यह आते हैं कि भाई ऐसे किया था ऐसे हो गया और जब मैं उनसे पूछता हूं कि अपनी ओडर की डिटे समझ गया राओ है हम आरे एक संप पाणी वाला संप है एक उंसानों वाला साप और एक नॉर्मल वाला साप नॉर्मल वाली साप से थोमें कम खत्रा है बढ़े साम से ज्यादा खत्रा है पहर के बज चुके हैं फिल्हाल जो बजा है देड़ यानि की एक बज के तीस मिनट और कुछ बक्रे अभी भी फार्म पर हमारे खा पी रहे हैं और कुछ बक्रे माशालला रेस्ट मोड पर हैं mostly जनवर रेस्ट मोड पर हैं और क यह वारे फार्म पर आया है हमारा कोटा इसका जल्दी ही हम नाम रखेंगे इंशालला बहुत प्यारा यह माशाला से सब कुछ खापी के बहुत सुकून से जुगाली कर रहा है और इसको हमने हलकी सर्दी तो इसको हमने इंटा सेप में एविल मिक्स करके दिया है ताकि इसको माशालला बैड़ गई धूप में कम जानवर बैट रहे हैं और हानकुम ने निलाया था वो भी सुकून से बैटा है काफी सारे बक्रे खा रहे हैं काफी सारे बक्रे बैटे हैं फार्म पर अभी फिलाल सुकून सतर परसेंट है और कुछ जो सुकून नहीं है जो बक्रे वो इसको साम में treatment देंगे कि अभी उसने ज़्यादा कुछ घा पी नहीं यहां को पानी बानी प्लाने चलते हैं उसको पानी बाने पिलाने के बाद इंशालब उसको जेखते हैं क्या उसकी पोजिसन है ऊप्सान होता है था खाया कुछ निंग इतना सार ढिए ये सबसे बड़ी चोड़ है इस वाले फान्पवे रखने का सबसे बड़ा नुपसान ही होता है है कि हैं पर केर नहीं हो पाते क्यों कि हम लोग वहाँ पर ज्यादा दो जय रहते हैं और इधर यह چीजे क्हराब कर देते हैं ख़ासे क्म गिराते जादा है ज्रल म्याड़ाइन कर के आ जाट 10 अ मुझे न बड़ा दिमाग क्राब होता है डर्यों कर देखें प्रोब्लम आ रही है प्रोब्लम ही आ रही है कि उसके लिए कुछ पत्ते मंगा हैं मैंने और देखते हैं आज उसको पत्ते खिला कर क्योंकि बखरा अपसे जंगा अटने से और तीन चार दिन से जादा हो गए आइधिंग बखरा बहुत कम खा रहा है जब कि कल पंच वाता ह आज बाउन जाएगा तो मैंने उसके लिए पत्ते मंगा हैं फिलाल पत्ते पतनी गुलर के जागे देखता हूं पर फिर उसको इन्शाल्ला पत्ते खिला हूंगा तो पत्ते एक अश्यानमर बहुत खुशी से खा लेते हैं मौशली जानवत और जो बेसिकली पत्ती पर जिस अब तो वैसे बहुत है अपने लाइफ में लेकिन यहां पर हकीकत में हकीकत का साफ है जो कि तरिफ एक बार जैर मारेगा एक बार डसेगा चल्ला से इसको पत्ते बगएरा बांडे हमने और क्या रिस्पांस से पत्तों बटा खांके दिखाऊ लिए लिए बेटा अधर में यहां नी रहना गाना तो अकिला खाई लगा कोटा बगरों की यह एक अग्रेसर बख्रों जो होते हैं अन्डूल जो बगरे होते हूं को आदमी उसे बड़ी प्रोप्लम होती है अभी मैं थोड़े पत्ते उदर लेके जाता हूं और उदर के बख्रों को रख्या तरह में बता रहा हूं कभी भी जानवर के साथ जबरदस्ति मत करना जब जानवर नए आया हो इस पेसली जब जब वो परेशान ओआ हमारे हांपे क्या होता है कि जैसे हम लोग सरी फरीपति बखरों को खिलाते हैं और हरी पत्ति का इसका फिलाल टेस्ट नहीं है या इसने पति नहीं कहा इसको पत्ते मिल गए इंश्याला और यह कंद अब अच्छा हो जाएगा खापीगे मेरे मन की चीज़े मिल रही है खाने को और उसके बाद हम इसको दीर दीरे वहां फार्म पर सैट करें करेंगे बक्रों में तो इंशालला वो भी खाने लगेगा पती तो यह चीज होती है मेंडली बक्रों को कैसे सैट करा जाए वो चीज है इस बक्रे को घुमाया भी था था कि थोड़ा सा इसका पैर वेर भी खुले और इसको यह उदासी खतम हो अगर यह फिर भी सैट नहीं इसको बहुत नायाब चीज है इसको बहुत जल्दी हम लोग तैयारी पर लगाएंगे और आज से इंशालला उसका मसाला भी कंटिन्यू स्टार्ट हो जाएगा इंशालला यह रहा मसाला और यह रहा आपको अ सुभान अला माशालला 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 प्लीज भाइ लोग माशालला जरूर बोलना इसकी डोस हम रखेंगे दो चममच एक टाइम पर सुबा को कालिपेट दो चममच और रात को सब कुछ के भाद 2 चमज तो तो दो ड़ीगोड कि अब इसको आधत लगा रहें देरे देरे इसको खाने दो फिर इन्षाल्ला यह इसका डेली वेट जब करेगा नँजब डेली इसको खाने के एलिए परेशान रहेगा तो इसको चमज से देंगे इसको इशी से खिलाएं से बहुत सार माशाला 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 हम यहां पर आये हैं इस बक्रे को स्वेलिंग का इंजेक्शन देने जैसे बक्रा कल पंचु आता तो आज रास्य इसको स्वेलिंग बनेगे और सुबह तक बहुत बड़ी लेवल पर स्वेलिंग आ सकती है अगर इसका भी ट्रेटमेंट नहीं किया तो अभी हमने इसको पेड्रिस लॉन का इंजेक्शन दिया है क्योंकि बिटावेट का मिला नहीं था तो पेड्रिस लॉन भी अच्छा इंजेक्शन है स्वेलिंग के मामले में सुल्तान अभी कामगर इस बक्रियों कोल के महां बांदे पहले अरुदर ही पत्त्य बांदे बक्रिया में इदर बांदूगा और यहां का पैक अप करने आए हम लोग इधर हम ज्यादा आते नहीं है यह बक्रा इंशालला एक या दो दिन और यहां पर रुके का और उसके बाड़ वहां पर जाएगा बड़े बक्रों में सिफ्ट होने अभी मैंने भाई को बेजा है अब पांदूघकस प्रेखस बड़े देखने के लिए हो सकता है कि हमारे पांपए-दों ओर नया है क्योंकि ए ओल्हम जायेगा जब वहां जया लोग में लाग और फिर वह बहुँ इंशालला तयारी पर लग जाएगा पंचो था दीरे दीरे इंशालला आपको और अच्छे-चे व्लोग्स देखने को मिलेंगे प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत बूलेगा अगर आप पहली बार आयो मिलते हैं आप से कल के व्लोग में और तब तक के लिए खुद आफिस